ऐसके जंता बहुत दुखी है बी जैपी के कामों से असारा राजनिती कर रहें मोदी जुमले बाजी के नाम पर चोर है वह चोरी से बोट जिरता है वह राम राम करके और पराया माल अपना घीचे चला याता है सबस्क्तार आपको पाकिस्तान भी बेबात की बात है कि तो कहेंग के मंदिर मना दिया है तो मोदी जी से सबसे पहले यह पूछ हो, कि सब्से नहींदान कें जाके उनके सहनसद इतनी कंदी कंदी कालिया देते हैं केमनल सुत्र क्या होता थे पूरा पूरा विकावाई और खुला विकावाई ये कहता है तुम कुछ भी कर लो पर मैं सपोर्ट करूँगा मोदी कई जहाद के गुल्डान बनाना है हमको दुनिया के सुल्तान बनाना है हमको जहार में जहाद के लगबे खौब जीए ऐसा हिंदुस्तान बनाना है हमको सर में इतना कहना चाहूंगा कि दस साल में खेरन मोदी न देश को आगे बढ़ा दिया बहुत आगे बढ़ा दिया युवाओं को बेरोजगार कर दिया महिलाओं का रुजगार नहीं महिला सुरक्षित नहीं और जो देश में हमारे में महेंगाई है महेंगाई बिलकुल भी कम नहीं तो इतना काम मोदी ने जो किया है वो कम नहीं है बहुत बड़ा काम कर दिया अब इसके अलावा लोग कहते हैं कि मोदी ने देश बेच दिया में देश आके पड़ा, एक उस्पिटल नी बनाया आज तक, एक कोलिज नी बनाया, मोदी ने मोदी ने देश बेच दिया, लेकिन बेचने की तो कैदी और खरीदने का कुछ नहीं का, सबसे पहले मीडिया खरीदा उसके बाद में हम कहते हैं bleibt अगर बैलेट पेपर से करा दे हैं हम कहते हैं यह सो भी पार नहीं होंगे यह गारंटी है बिल्कुल और सरफ एबीम की महरवानी है यह बेहिमानी से आगे निकले हैं बेहिमानी का इनका दंदा है और एक मिनट मेरी बात सुनो जो बावाज शाहब ने बीमराव अम्मेड करजी ने यह संबिधान बनाया जिससे हमारा पूरा देश चलता है अगर मोदी जी को संबिधान बचाना हो तो मोदी जी की कैमनेट के बड़े बड़े नेता और वो यह कहते हैं के हम संबिधान को पाड़ के फैक देंगे यह मोदी juidran बचाने की बात हमारे मोद魯 जी करते हैं तो मोदी जी सबसे पहले पूछो कि सबीधान के ंदर जाके उनके सानसद इतनी गंदी गंदी कालया देते हैं एक मिलफ्व ही सेस्". है क कि अमारे मोधी जी एक अमारे भाही को जो राउल गौंधी चीप स्रेखन से जीखना पड़ए अगर उनके किसी भी नेता कोर उनको अगर दिया जाएब कि आपको इस ताद-बाह wow आपको मुध्य बात करना है तो मैं प्रॉमिस करते हूं और मैंने बिलकुल मैं कह सकता हूं कि पहाँ से साथ मिंड के अंदर हैं वो मुद्य पह रुक नहीं सकते हूं के उनसे मिट आपको हिंदू मुसल्मान देखेगा का मंधिर मजीद दिखेगा आपको पाकिस्तान दिखेगा ठीक है ये चीज उनके बीच में आनी है सोब परसेंट अच्छा अभी दो दिन पहले उनोंने कहा है हमने कई लोगों से पूछा कि अपने पूरे जीवन मैंने कभी हिंदू-मुसलिम नहीं किया है और कभी ऐसा करूंगा तो पबलिक इस कि मिला है उनाना से वह आगे बढ़के और पीछे हो गया है इंदू-मुसलमान की बात कर रहे हो यह हिंदू-मुसल्मान से हमारे देश के लोगों के इंदर हैं उन इस तरीके से नफरत भठ बढ़ दियाना उनको पथा कि इन्दू-मुसलमान की बिना हमारा सब्याना कर रहे हैं यह जब से कर रहे हैं जब आडवानी जी न रतियात्रा निकाला था जब हमारे कुछ इंदू भाई पे और कुछ मुसल्मान भाईों के बीच मां बंद हुआ था और वह उनकी गलती नहीं ती नेता होगी जो ततकाली राज जो दान हमारा परदान मंतरी उस टैम मे ठीक है उस टैम में गांदी नगर जो गुजरात का है वहाँ पे ततकाली मीटिंग हुई थी उनके आवास पे और आज में हमारे देश के पुर्व संजी बढ़ जो हाई पेस हो भी सरते हैं जो उस टैम में भी वहाँ के मुक्य मंतरी की जिम्मेदारी और वहाँ के जो ततक सब्सक्राइब चूड़ा नहीं हो रहा है उनके साथ में दो और वैक्ति बंदूए थे उनको बेल मिलका बाहर है यह इस तवह से अंदर है क्योंकि इन्होंने डैक्ट मोगदी पर हमला किया था सुपिंग कोड़ के अंदर और उस बिचारों को उस केस में डाल देगा जिस केस के अंदर उस टेम ततकाली ग्रह मंतरी अमिसाजी सरकार उनको बाईज़ बरी कर दिया गया था यह बोलकर कि इनका कुस्कुन है और वह भी ऐसा कस्टडी केस था जिसके अनदर वह वैक्तिक अभी उनकी कस्टडी में छलीगा नाइस जंजी जागे किसी टीम के कस्टड तो हमारे जो रहे जो हमारे तत्काली जो पर्दान मंत्री है ना उनका है कि बात करने की बात है कि तो कहेंगे कि हमने काम आप जानते हो ना तो अब कहने का मतलब यह है कि देखो लो एक्टर जो अभी बॉंड फटा था था ना इलेक्टर बॉंड उसके अंदर हमारे देश के अंदर तीन सो आइडियक्स हैं तीन सो आडियक्स एक गाड़ी के अंदर फटा ना पटा कस्मीर जैसे सहर के जो हर दो किलो मेटर दूर में चैक पोश्ट लगा हुए ठीक है वहां पे तीन सो आडियक्स गया कैसे और जब गया तो पटा और उसी ट्यायम के अभी एलेक्ट उन में फटा है मामला कि पाकिस्तान के कंपनी जो कस्मीर में चला रही है वहां से भी चंदा हुआ है उन्हो बरश्टार की अगर बात अगर हम करेंगा तो बरश्टार है ना हमारी बीजेबी सरगा से बढ़िया कोई करी नहीं सकती है ठीक है अगर बात आएगी नोकरी की तो आप देख लो विचारे अभी अच्छे एच्छे यूनेसिटी दा पढ़के बिचारे पड़ा बड़ा प रही लाया थोड़ दिया चाना वह लगया वहां से हरा दिया मोदी जी ने मैच में गए तो मैं चराया और जहां मर जी जा रहे ना वो बंदा हारी रहा जिससे हाथ मिला रहे है अच्छा मैं यह बताईए जो उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की सरकरा आई तो मंगल सुत्र छी योगी जी भी क्वारे योगी जी भी क्वारे मोदी जी भी क्वारे उन्होंने अपनी भेन की मा भेन का क्या मंगल सुत्र देखा जब वही क्वारे हैं तो मंगल सुत्र का क्या मतलब समझेंगे वो मंगल रहे हैं कि मैंने देश के लिए जो है देश की सेवा के लिए पूर इंग्लेंड आप घूमरे हुआ तो क्या समा रहा है कि अपनी मा को यह नहीं समाल पाए तो देश को क्या समाल है बताओ अच्छे दिन को आएंगे हमारे वह तो कह रहे हैं कि जो देश का नाम उनके भासल सुनिए तो कि भाई विश्व में डंका बज़रा जर्मानी में सबमें बज़रा ठीक है तो जहां जहां मोती जी गए हैं तो होँआ क्या करके आएं आप बताओ अपना रवय्य दिखा का है मैं हूं मिला वां मिला मैं वां मिला मैं श्रैलिया गया हूं मिला मैं डंका बजाके अपने घर आए और घर bhi ना आए योगी के पास जाके सो तो दोनों को आ रहे हैं तो देश को क्या बचाएंगे परी फैमिली को तो बचालो तो हमने देश के लिए काम किया इसलिए जो 135 की जनता है उनके साथ है और तीसरी बार हम जीतेंगे देश को बेच खारें मैंने अपने राज में 40 रॉप्या का साथी हुई थी आप लगा लो सलंडर की महम क्हां ज़ा रही है वह निकिता हो रही है कि 25 गोडों लोगों हमने बाहर निकाला है कि हम 25 गोडों को बहुत है देखो कांग्रेश ने गाओं में जमीन गरीबों को दई घर दिये कांग्रेस ने हम जो हैं तीन बजे उठके निया में लंबल लगाती थी तूटी के उपर कांग्रेस ने घर-घर में तूटी लगाई घर-घर में पैसा दिया घर-घर में नाले बंद करे क्या नहीं करा कांग्रेस के इतोर आज में यह ब्रश्टाचार किया कि नहीं क्योंकि दिल्ली पे पुरा होडिंग बोर्ड लगा हुआ है कि ब्रश्टाचार पेवार मोधी सरक पाकिस्तान के एक कंपनी से चंदा लिया है उसके बारे में तो मेडिया दिखाएगी यह बोड लगाने से क्या होता है बोड लगाने से कुछ निए वो जो बोड लग रहे हैं वह भी जनता के पैसो से लग रहा है जी एस्टी बढ़ाए जा रहा है लेकिन भाजपा के समर्थक जो हैं बाहर कुछ लोगों कह रहे हैं कि फिर से साथ उसीट प्यार है लोगों का अक्रोस देखा कैसे जन सेलाब उनकी तरफ उतर के आया है तो ये तैहे 25 तारिक के बाद दिल्ली से तो सपाया है ये चार तरिक के बाद हिंदुस्तान से भी बीजेपी का सभाए है अचा आप क्या कहोगे आप युवा हो रोजगार पे लेके उन्होंने कहा है कि हमने देश में रोजगार पैदा किया है महिलाओ के च्छित में काम किया है जो एक पड़ाली का युवा मेहनत करके एक आर्मी में जाने का सपना रहता था उसको उन्हों dragged को मकार चोड़की कर आप अपने देश को समालो बैंट पर 25 करजा हो चुका है देश के अंदर यह बहुत रोजगार हो गया है उन्होंने बादे उन्होंने वादे करें थे कि सब के अकाउंड में 10 लाग आएंगे एक भाई मुझे पता दो कि 15 लाग किसके अकाउंड में नहीं कोई भी दिखा दो और जो कॉंग्रेस के राज में संडर स 400 रुपे का मिलता था 1100 रुपे का हो गया है ठीक है पैट्रोल देख लो 55-56 रुपे का मिलता था जो एक एक आम आदमी की स्प्लेंडर भाई जो भी कुछ भी लेने की होती थे 50-55,000 की लगती थी वाज एक लाग रुपे की हो चुकी है तो आप यह सोचिए नोकरी में क्य क्या कर रहे है देश के साथ किया कर रहे हैं और इजो सबसे बड़ी बात होती है जूमारे देश की जो एक होती है मीडिया मीडिया को एक तो देश के अंदर दो मीडिया एक तो आपकी उसका नाम मेडिया रखा गया आप रादने आज सुबह पांच बज़े टी वी सला देना न तो खाली मोधी जी चल रहे होंगे और 8-10 मीडिया वाले आगे-स भर के दिंसे नहीं करता कर देना चाहता हूं कि आप जो बोलते हैं कि उनको मीडिया कवर नहीं करता अगर जी बोलते हैं उनको मीडिया कवर नहीं करता चोविस घंटे भी मोदी जी दिखाए जा रहे हैं जब मीडिया कवर कर लेगी उनको तो जब क्या दिखाए जाएगा तो जब को मोदी जी जो मांग रहे हैं वह अमिशा जी के लिए मांग रहे हैं अगले साल मौदी जी का रिटारमेंट अमिशा मनेंगे पर्धान मंतरी देशीं अब जीत रहा है कया बाजबा बदा रहां वह मोदी आपने का कि मैं बता रहा हूं कि मौदी जी हम इसाव को पर रदान बंतरी वनाने के लिए वोट महांग रहे हैं लेकिन उनको यह पता है दिल्ली के अंदर स्कूल सोधार दिये तो सबसे बड़ी बात है इनको सरकार सथा में आना है और सथा में आनी पाएंगे पावर देता है मुझे भी आपको भी एक फुलिस ओफिसर को भी कि आप बहुत दिल से खड़ें क्या कहना चाहते हैं यह कांग्रेस की सरकार आ रही है मोदी जी की सरकार आ रही है अगर इमानदारी से कर वोट हो ना तो मोदी सरकार को सो सीड भी नहीं मिलेगी सो सीड भी नहीं मिलेगी भाई साब यह मैं लिखके देता हो पर यह चुनाव आयोग पूरा पूरा विकावा है और खुला भी कावाई यह कहता है तुम कुछ भी कर लो पर मैं सपोर्ट करूंगा मोदी कहीं आपने चुनाव आयोग पर पूरा प्रसंचीन लगा दिया परसंचीन क्या हकीकती वही है अब यह जो यहां का हमारा केजरिवाल का जो वह है एल जी वह कहां का है गुजरात है जब दिल्ली को केजरिवाल चला रहा है तो एल जी भी दिल्ली कहीं होना चीए बोधी ने एल जी कहां का बैठा है गुजरात का यानि कि इन्होंने जितने भी बैठा है सारे अपने बंदे बैठा हो जिसके सरकार रहते हो अपने आदमी को बनाता है यह तो हर सरकार में ह पर इन्होंने रातों रात कानून पल्टा है। यह थे अपनी मर्चिका बिठा देता है तो अप गुंडा है कि सरीफ है यह बाद में लोगों को पता लगता एलजी भी कोई सरीफ नहीं है आज जब से केजरिवाल बंदुआ कितने प्राइबेट बच्चों को इसकोलों से निकाल दिया गया है क्यूंकि पता था कि अपके जिवाल एक संद ले नहीं सकता बहुत लर्वान चाहा है मंदी ने मोदी अ कि िंदर मोदी चोर है द चोर को चोरी करने में कोई गुना है तो करता है तो चोर है वह चोर cuma को हीरो है लाखों में करोरों में एक है इसलिए कि दैश का भला सोचता है महुदी बुरा सोचता है रामराम करके अब पराया मल अपना घीचे चला आता है अरे वो कह रहे हैं कि हम प्रस्टाचार हटा रहे हैं हमने गरीबों को जो है धंदिया और मुसल्मान को उसमें दबा दिया यहीं नहों रहा लर्वाने के चैसिवा हिंदू सोचता है कि मेरे लिए भगमान तो हमेशो के लिए था राम तो आज उठके नहीं आ गिया धर्ती प लर्वाने के लाओं कुछ ने किया मुझी और वो तो कहते हैं कि हम फूरा जंता उनको प्यार करती है प्यार करता है क्या करता है क्या करता है अ प्वान नहीं आंदी है जिसका नाम राहूल गांदी है रहूल गांधी आंधी है नम्रुप बाख कर लगा दी हमने राहूल तुम्हारे कार के पिछे पलग को जीद बीजिलिया गीडियाने की और हमें भी जीद रहूल तुम्हें प्रधान मंत्री बनाने की अभी अभी हम बाहर घूम के आ रहे थे कुछ लोग मिले तो बोले रहें कि सातों की सातों सिधम जीत रहें ये सम्मजमा चलता रहता है 400 पार कर रहें ना इनको हम बेज़ेंगे साथ समुंदर पार सहे समुंदर पर देश की जंता बहुत दुखी है बीजेपी के कामों से असारा राजनिती कर रहे हैं मोदी जुमले बाजी के नाम पर मोदी जी ने कहा कि हमारे नेत्रित में पूरे विश्व में देश का नाम हो गया है देश आगे बढ़ गया देश डंका बज़रा भी तुम्हारा है अगर तुम जूत को सच लिखदो एक खबार भी तुम्हारा है और इस दोर के फरियादी जाए तो जाए काहाँ कानुन भी तुम्हारा इभी आम भी तुम्हारा है आप क्या कहें आप थोड़ा बड़ा अलग ड्रेस में आए पुरा आपने तिरंगरोंगा लगाया क्या कहेंगे मोदी जी कह रहे हैं कि फिर से प्रादी दुरचारी बरश्चारी करेंगे प्राण पर्तिष्ठा संक्राचार साधू संत महात्मा ताली बजाएगा पूरा रट क्या है आप रट के नहीं आए हैं मूड बना के आए हैं बाहर जो लोग कह रहे हैं कि इस बार भी सातों की सातों सिठ हमारी वो कौन है वही है जिनको गोदी मेडिया है इस देश को बड़बाद करने में जितना हाथ मोदी का नहीं है न उससे कहीं गुना ज्यादा ये गोदी मीडिया का है ये मीडिया जिसको समीधान ने तक मनमोहन सिंग के पीछे-पीछे माइक लेकर के रोड पे दोड़ती थी आज हेलिकॉप्टर से जाकर के न्यूज रिपोर्टिंग करती है इसका विकास हुआ है यह चंद रखेल बन गई है मेडिया मेडिया फोर्स पिलर नहीं रहे गई है यह चंद निताओं की रखेल बन पे लुटन को भी कि देंगे बाहर के लोग यह भी कह रहे हैं राहूल गांदी ने किसी वो बोलाया नहीं था यह मोहब्त थी राहूल गांदी की जंता के लिए जंता राहूल गांदी के पीछे पीछे दोड़ी थी और और कभी भी यह देख लेना ओ dentist पादिजी के पिछे पते कौन दोरती है। शिरीफ और शिरीफ एक ही है वो गोधी मीडिया, राद दिन मोधी-मोधी का भजन रटती है। आम जंता उसका नाम नहीं रटती है। ज़र और यहां पाद भीया है। हम लोग जमीर वाले हैं। हम लोग जमीर बेचिना नहीं जहांगे हैं यहां से जाने के प्यार महांपत वाने हो तो आपने देखा कि किस तरह से यहां के लोग राहूल गांदी के प्यारे पागल है उनको लाने के लिए बेकरार है भाजपा अपना नमबर ही कि हम सरकार बनाएंगे और यहां की जो जनता है जब मोदी सरकार कहती है कि 400 लेकिन जब जमीन पे आते हैं लोगों से मिलते हैं बात करते हैं तो हमें सचाई पता चलती है कि मोदी सरकार की दावे कितने जूटे हैं क्या है आपकी राय आप अपनी आए कमेंड बॉक्स में जरूर लिखें